अच्छा मोटर साइकल चलाएगा फिर क्या करना है बात बता क्या बात है अच्छा तो इसका मतलाब उसकंस ने तेरी जीव को काट लिया अच्छा चला चिंता मतगा हम जा करें कि उससे सिकायत करें कि उसे के बापसे अच्छा तू गोली बारेगा अर रुकजा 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 आए ये सान्ती की विबस्ता बना तिह थी टीक मैसे हो जंता लिकर इंपाफे आई अब निखे रुकजा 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 अभे रुकजा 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 पहले पूछलन दे ताके बाद में गोली मारगे ठीक है और इसी बीच में 11 रुपे जी तेंदर करिया बेटा कंसर जो को अब भी मान जाओ आप नहीं मानूंगा नहीं मानोगे ना बेटा जो को मैं फिर भी तुमें समझाता हूँ कि आप मान जाओ पिता जी मुझे तो लग रहा है आपके बुड़ापे के साथ आपकी बुद्धी भी मोटी हो गई है बेटा ऐसा कुछ नहीं है मुझे तो ऐसा ही लग रही है नहीं बेटा ऐसा कुछ नहीं है ऐसा ही है आप पर राज चलाना नहीं आरा इसका मतलब आप कहना क्या चाहते हूं अरे कहना क्या चाहता हूं तुम्हें गदी से पार कर फैगना चाहता हूं बेटा कंज मैं तुम्हारा बाप हूं मैं भी तुम्हारा बेटा हूं इज्जत के साथ मैं बात करें बुड़े बाप बोलो सरम नहीं आती अपने जबान बेटे से कैसे बात की जाती हैं मैंने अवे तुछ से कुछ गलत बोला मैं आप से कुछ गलत कह रहा हूं फिर क्यों मैं भल्दू की बाते कर रहा है कि ब्यास गद्दी से उतार के भेख दूँगा फिर प्यूंगा फैटी कर रहे हैं करने बाले मैं तुमारा बाप रोक नहीं सकता मेरा कोई बाप नहीं है समझ गए पिता जी मुझे सरम लगती हैं मुझे अच्छा अरे शोला है मेरे नाम का सारे जहान में और सेरों के छूटें कंज के सामने पिता जी आप बहुती प्रमेटने लाग नहीं हो अभी मैं आप अज महाराज उसी समय उसकंजने महाराज उक्रसेन को ब्यास गद्दी से जब उतारा है और अपनो राजा बन करके जब बैठ जाता है और उसी समय महाराज उसरी शुक्रदेव जी समझाते हैं कि हे राजन आज कंस ने अपने मंत्री से काया कि मंत्री मंत्री एक बात बताओ कॉलिए अब हम ब्यास गद्दी पर कैसे लग रही हैं बहुत बेड़े यह अच्छे लग रहा है ना कच्छे लग रहे हैं ऑच्छा हाँ अब तो हम राजा बन गए ना मैं कब रचाई यह बताओ नहीं हमारे मंत्री बने गए तो आब इह बताओ कमी कमी देखनी पड़ही महराज देखनी पड़ही महाराज कमी कमी कमीám कमी एल जो माराज आपके एक साथ का कान तो काईब है क्या कान इधर मौरो करना और हैगो और कमी देखके बताओ माराज मिले गई माराज आप खाना खाने से पेले मुख कूँ फेलाते हो अच्छा एक बात बता मंत्री जब तू खाना काता तू मौ नहीं फेलाता है मैं पेले केले अंदर कर ले तू ताइबाले कत्व अच्छा मंत्री बोला माराज अब तो हम सही लग रहे होंगे ना बढ़िया बढ़िया लग रहे है माराज मंत्री बोला अब तो हमारा राज या आप टेंसन मतने ना किसी भी बात की मैं तो टेंसन लाइन आए कब हूँ अहां नहीं तब तो देखो हमारे पिताजी का राज जता है इसलिए हम कुछ कह नहीं पाते थे वैसे बढ़िया तो बो ही लगते क्या कह रहा है मंतरी तो किंते कह रहा हूँ है अच्छा मैंने जाना मेरे बारे में कुछ बोल रहा है ना परिया लग रहे हो तो मतो अच्छा आज उस ही समय महराज मंतरी जी महराज एक बात बता हमारे राज में कोई दुखी तो नहीं है महराज आपके राज में एक इंसान बहुत दुखी है कौन? बहुत परेशान है महराज कौन है वो? वो आपके पीछे बैठा है क्यों इसे किसी मात का दुख है? बहुत दुखी है बहुत टेंसन में रहता है विचारा इसकी सूरत तो कहती नहींगी ये दुखी होगा पूछनी पड़ेगी? पूछा? दुखी तो नहाओ? महराज तुम्हारों राज आतकन सब सुकी है कहें हाँ सब सुकी होंगे इधर भी पूछ लो महराज ये बहुत बड़ा दुखी है क्यों? सुबही पांच मेजे पैपैपै करके सब को उठा देता है पांच मेजे होगन करने आता है नहीं कोई एक पती आता, नहीं कोई आता मंत्री महराज मेरी एक बात और ध्यान रखना कि कोई भी मेरे राज में यग गवन नहीं करेगा और नहीं कोई भगवान का नाम लेगा बागवद बागवद बेलकोल कुछ नहीं होगा मंत्री ये क्या कर रहा है? तुम नहीं कह रहे कि बागवद का जुना होगा इसलिए आप उस पंडित को समझा दो कि सुवह सो ये गवन ना कराए देख लाए ये वेटा जितने उपीरे मोच्छा मारे हो सब्सक्राइगे पेगे देगा ठीक है महाराज हाँ अब और पूछो कोई है करना है हाँ पूछ लेओ कोई दुखी तो नहीं है भी आप तुम कोई ना ये तुवाइडर के मारे है अच्छा सब सुक्राइगे ना महाराज हाँ अरे थुशी है तुमारी प्रजा नहीं कोई फर्फंद है और जितर देन का उम्हारा युदर आनंदी आनंदी बहुत सुन्दर मंत्री जैसा ही महाराज है तैसा ही मंत्री मिलगो है भहिया और हुआ क्या उस कंस के राजा बनते ही कानूने चैनले होन लगी भहिया और लुच्चा और लफंगन के रबडी संग भोजन होन लगी आज महाराज जब धीरे धीरे समय भी इतने लगा है तो उस कंस की भेन थी चचेरी देव की तो एक दिन मंत्री ने महाराज कंस ने अपने मंत्री से का कि भाईया मंत्री भाईया मंत्री बोलो एक बात सुनो गताओ गता आओ तुम ने हमारी बैन को देखा है देवकी को अहां है हो याय को भी ज्टेश नहीं वो साधी के योग को हो चकी है कि ए है के यह क्योंच है रबरवादे के योग हो चुकी है का की मनत्री करिए हमारी जो 誏न आ वह साधी के योग हो चुकी है तो फिर उसके बाद हमें करनागा है आपको ये करना है कि कहीं अच्छा घरवर देख करके हमारी बेन के लिए रिस्ता एक लड़का देखो और देखने के बाद में रिस्ता ते करो महराज, एक आदी बनो गुडो टुएट होएगो सब लड़का ही है महराज, एक बाद बताईए महराज, आपकी बेन की उमर कितनी है, क्या, हमारी सवालों का जवाब दो, बोलो, आपकी बेन की उमर कितनी है, हमारी बेन की उमर, हमारी बेन की उमर है, 20 साल की, 22 साल का लड़का चल जाएगा, हाँ बिलकुल चल जाएगा, महराज, 22 साल को ना मिले तो 11-11 साल की दुए, मंत तू पर उटी-सीती बात क्यों करता है काईदा की बात कह रहा है तू और का ये बता पहले हमारी बहन कितनी है तुमारी बहन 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 साथ आठ है अभी साधी के लिए कितनी है ये कही है तो फिर एक को के तेरे घर में ले जाकर के करें जे तो मैं बताई तो रहा हूं क्यों बता रहा है हमारी बेन एक है सुना महराज पांचु की बाची कच्छो बाबू को जिमा कंपू चची आगे जो जाईचु है देखो रस्ता में जब बराता बैई दौनों दूला संग कि अर्श्ता में एक खच्छो एगो तो बच्छी जाएगो मंत्री में दूला जाएक है क्यों ना में बसाई ना तेरी नजर में कोई नहीं है में नजर में है अगर एक है अगर एक है कि अगर देखता रहे अगर है अगर देखता रहे अगर देखियो अगर फिलकुल देखता है मंत्री, तेरा दिमाग खराफ दरेंगे, हम अपनी महरी की साथी तेरे साथ में करेंगे महाराज, यह गल्टा क्या होता है महाराज, यह गल्टी का छोटा पापा होता है मंत्री, क्या सी बात करता है तुए?